अधी जी गाओं बस कुछी दूरी पे रह गया है जैसे जैसे मैं गाओं के करीब पौशता जा रहा हूँ दिल को सुकून मिलता जा रहा है सहर में कितनी भी कमाई कर लो मज़ा तो अपने घर अपने गाओं में ही आगे आता है घर बापसी करके मुझे तो बहुत मजा आ रहा है बिल्कुल राउल बिल्कुल सही कह रहे हो तुम गाउ बस थोड़ी सी दूरी पे रह गया है हम सब लोग एक साथ मिलके सहर से अच्छी कमाई करके पूरे छे महीने बाद गाउ में लोटी है गाउ की बापसी करके बहुत मजा आ रहा है लेकर बोटी जी एक बाद मैं आपसे गाउ मैं तो आप गाउ में ही रहूंगा यहीं पे खेती बाली करूंगा सहर में कमाने के लिए बिल्कुल नहीं जाऊंगा यहीं पे गाउ में रहने का मजा ही निराला है पूरे छे माईने सहर में काम करते रहे लेकिन गाउं की याद आती रही अब जैसी गाउं में पहुचने वाले हैं दिल को एक सुकून सा मिलता जा रहा है योगी जी अगर तुम यहाँ पे केती बाली करोगे रहेगे तो मैं भी अब सहर नहीं जाओंगा यही गाउं में यह चार पाज भैसे करीद के दूद बेचने का काम सुरू करूंगा लेकिन मोदी जी एक बात बताओं मुझे तो बापस सहर ही जाना पड़ेगा क्योंकि ना मेरे पास योगी जी के तरह दो चार बीगा जमीन है ना ही आपके तरह मेरे पास जादा पैसे है जिससे मैं भैस करी के दूद का दंदा सुरू कर दूँ मैं तो जो सहर से छे महीने में कमा के लाया हूँ गाव में उस पैसे को दो महीने में खा जाओंगा उसके बाद फिर से सहर जाना पड़ेगा लेकिन फिर भी कुछ भी कहो गर बापसी करके बहुत ही अच्छा लग रहा है अगलेस तुम अंडे भी बेशते रहे ना और मुर्गी की पैताबार भी बढ़ती रहेगी मोदेजी कुछ भी कहलो आप सब लोग बिल्कुल सही कह रहे हो जो सुकून गाव में है मेरा मतलब अपने घर पे है वो सुकून कहीं पे नहीं है मैं भी सहर कमाने के लिए बिल्कुल नहीं में मोदी जी तो आप ही दूसरा काम को ना कर लेना मुझे तो भैसी पालन अच्छा लगता है भैस पालन करके गाओं में दूद बेच के पैसा कमाऊंगा और भाई लोगो वीडियो ग्लैक करो चैनल को सब्सक्राब करो अरे मोदी जी लालू जी राहूल केजरीबाल जी अरे कैसी बैटी बड़े हो ये खीर की प्याली है के उड़ाओ और खाना सुरू करो जरूर वैसी जी जरूर खाएंगे जब येद की दावत पर आपने बुलाया है तो जरूर आपके यहां के खीर और सिवही खाएंगे हम अभी खाते हैं पहले तो वैसी जी हमारी तरफ से आपको येद की बहुत-बहुत मुभारत बात पिछले साल इद की दावत पर आपने मुझे बिलाया था जो आपने खीर खिलाई थी उसका सौाध आस तक मेरे बुञे नहीं गया है अरे मोदी जी इस साल की खीर तो का कर देखो इस साल की खीर तो पिछले साल से भी जादा अच्छी है क्योंकि इसमें मैंने बहुत मेबा डाली है और यह जो आपके बराबर में लालू जी बैठे इनी के यहां से भैस का दूद मगाया था मैंने खीर बनाने के लिए लेकिन लालू जी आपने दूद के रैड बहुत बढ़ा दिये उबैसी जी दूद के रैड को देख रहे हो मैं भैस का बिल्कुल प्योर दूद बेशता हूँ इसलिए मेरे दूद के रैड जाता होते हैं इसलिए तो आपके खीर का स्वात बढ़िया होता है चलो ये तो रही बिजनिस की बात है लेकिन उबैसी जी आपके हाथ की बनेवी सिवही मुझे बहुत अच्छी लगती है सिवही की प्याली लाओ एक मेरे लिए आप एद की दावत पर बुलाते हैं दिल को सो जाता है मेरी तरफ से भी आपको एद की बहुत-बहुत मुबारक बात अरे लालू जी और आप सब लोगों को भी मेरी तरब से ईद की बहुत-बहुत मुबारक बात अरे अखलेस तुम ईद की दावत पर बढ़ा देर से आयो अब आयो सबसे पहले तो फोन मैंने आप ही को किया था क्या बताऊं उबैसी जी ग्यों की फजल की कडाई का काम चल रहा है इसलिए खेत पर चला गया था अचानक मुझे याद आया कि उबैसी जी ने ईद की दावत पर बुलाया है तुरंत भागा चला आया और वैसी जी हमारी तरब से भी आपको ईद की बहुत बहुत मुभारक बात राउल बेटे खाना सुरू करो वैसी जी के हाथ की खीर बनी वी बहुत ही अच्छी होती है ईद के मौके पर ये बहुत ही अच्छी खीर बनाते है कैसा बेटे बढ़ा खाना सुरू कर और राहूल वैसे जी एक बात तो बोलना मैं आपको बूली गई इत की मेरी तरफ से भी आपको बहुत-बहुत मुभारक बात अरे सोनिया जी मेरी तरफ से भी आपको बहुत-बहुत मुभारक बात और राहूल सोनिया जी बिल्कुल सही तो कह रही है ये खीर खाना जुरू करो जब तुम सब लोग खीर का लोगे उसके बाद मैं समय किला हूंगा ये तेको मेरे हाथ में समय है वैसे उबैसी जी आप हमें हीद की दाबत पर बुलाते हैं हमारा दिल को सो जाता है और राहूल मोदी जी तुम सब लोग मुझे होली और दिबाली की दाबत पर बुलाते हो तो मेरा दिल भी तो खुसी से जूम उड़ता है इंसानिया से बढ़कर कोई चीज नहीं होती है अपना सब लोगों को इसी तरीके से मिल जुल कर रहना चाहिए एक दूसरे की खुसी और दुख में सामेल होना चाहिए यही तो इंसानियात है मेरी तरफ से भी उबैसी जी आपको ईद की बहुत-बहुत मुबारक बात और भाई लोगों वीडियो को लेक करो चैनल को सब्सक्राब करो बहुत-बहुत-बहूत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत- मैं उसने इस दामप में बिलकुल खास लोगों को बुलाया तुम खास नहीं होते तो क्यों बुलाते आ गोबी और आलू अंदरी अंदर पानी में कहीं तैर रहें जना बढ़िया तरीके से नीचे से गोबी आलू निकाल के लाओ अखलेस को दे दो अखलेस नाराज हो गया अरे अखलेस कैसी बात करती हो मैं तुम्हें अभी सबजी देना बोल गया अरे ये तुम्हारा घर है घर में भी कोई नाराज होता है तुम उटके जा रहे थे अभी मोदी जी बता रहे लो इदर लाओ नीचे से रसीली सबजी मैंसे मैं तुम्हें गोबी और आलू नचाट के देता हूँ तेरा भी राओल ध्यान कहां रहने लगा है बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता आरे यहां पर दावत पे अगर बुलाया है तो सब को बराबर ध्यान रख तुम्होदी जी पे जादा ध्यान दे रहा है अकलेस से छमा मांग अरे अकलेस मैं अपनी इस गलती के लिए छमा पिरारती हूँ ना मैंने तुम्हें पूरी दी ना सबजी दी आगे लाओ पत्तल लो ये गोबी आलू लो अरे मेरा थोड़ा सा ध्यान नहीं गया तुम्हारी तरब तुम तो पत्तल तोड़के खाने लगे ये कोई बात अरे इटे दोते डोते मेरी गर्दन भैटी जा रही है तुम तो इटे डो ले तूँं अरे मैं बुला हो गया हूँ मैं किस तरीके से ढूँन इटे ये बताओ कोई दूसरा काम देखनो जो हल्की मेनत हूँ बहुत मेनत पड़ नहीं है ये काम करने में मुझे अरे मोदी जी तुम्हे कोई काम समझ में आता है हमें साजी कह रहे थे काम करवाने को खेत पे काम करवाते वो खेत जुदबाते तो खेत जोतने में कौन सी पुराई थी अरे खेत तो बैल जोतता तुम्हें सिर्फ हल चलाना था लेकिन तुमने बो भी काम करने से मना कर दिया बो काम नहीं करोगे तो ये मेहनत का काम तो करना ही पड़ेगा अरे राहुल मैं तुझ से कह रहा हूँ मेरे लिए बात करके देखना हम इस साजी से ये मोदी जी हल चलाए ना चलाए मैं हल चला लूँगा मैं ये इटे नहीं ढूंगा अरे मेरी गर्दन दो इंच नीजे बैट गई समझे काम करते करते ये इटे ढोटे ढोटे मैं इटे नहीं ढूंगा अरे लडो मत लडो मत मोदी योगी जी और राहुल लडो मत समझे अरे क्या करा जाए बे रोजगारी में काम करना ही पड़ता है जब कोई काम और नहीं मिलना है तो इटे तो धूना ही पढ़ेंगी सिर्पे क्या किया जाए अरे तुम सबसे जादा तुम मेरी गर्दन बैठी जा रही है इटे दोटे दोटे अरे मोदी जी तुम भूले जरूर हो लेकिन हमसे आज भी बहुत मजबूत हो तुम अरे तुम आज भी बहुत मजबूत हो हम जवान होकर भी इतनी मेनत नहीं कर पाते हैं जितनी तुम मेनत कर लेते हो क्या करा जाए बेरोजगारी में यही काम करना पड़ेगा